आरिय समाजना स्थापक एवा महर्षि दयानन सरस्वती ना जीवन विश्यापने सव जाणी महर्षि दयानन सरस्वती नो जन्म महावद दशम 12 फेबरोरी अड़ार्शो चोविश्या रोज गुजरात राज्येना मुर्भी जिल्लाना टंकारा गाममा ब्रामन परिवारमा एक मुळुशंकर ना नामे थयो हतु तेमनो बाढ़पणनों नाम मुळुशंकर कर्शन दास तीवारी हतु तेमने महर्षि एक नाम सनमानमा मुप्राप्त थयो हतु तेमनो अवसान 31 ओक्टोबर अड़ार्शो त्याशिना रोज राजस्तान आजमेर खाते थयो हतु जे समये तेमनो जनम थयो त्यारे भारतमा अग्न्यान्ता जडता दंब अस्परशता बाल विवा विद्वा सतिप्रथा जीवी अनेक कुरूती ओहती अग्न्यान्ताने कार्णे सामन्य लोकु खुब नबला लागता हतु आवासमे स्वामी दयानन्दे मुर्ती पुझाने खोटी गणावी शास्त्रो अने वेदोने सर्वोच गणावी तेमने डोंगी लोकोनी निंदा करी अने मानो सेवाने सर्वोच गणावी यदी एक घटना पची तेनु जीवन बदलाई गयो अने तेने अढ़र्चो छेतलिष्मा एक्विश वर्ष्नी उमरे सन्यासी बनवा ते घरे थी निकली गया संसार्नी भोतिकता थी दूल चलता चलता नर्मदा नदी पराविया परमहंस परमान अंधजी पासे वेदांतनों अभ्यास केरो अहीं थी आगल दंडी स्वामी ना परिचे मैवा अने द्वार का संगमा सामिल थाई गया मुलशंकर दंडी स्वामी ना ग्णान्ती खोब प्रभावित थाया दंडी स्वामी पन मुलशंकर ना विवेक्थी प्रसन थाया अने दिक्षि आपी दयानन सरसुती नाम आपियो फक्त एक वर्ष्णा धर्मशास्त्रनों अध्यान करू गुरुनी खोजमा गुजरात छोड़ी काशीर चल्या गया त्या योगा भ्यास केरो अने पच्छी द्रोड मनोबलनी साथे हिमाले मा तपस्या करी योग्य गुरुन तो न मेला परन्तो आत्म ग्णान जरूर मले गया अहीं तहीं साचा ग्णानी शोधमा भटिक्या पची मुण शंकर जीहवे स्वामी दयानन सरस्वती बनी गया ते मथुरामा वेदोना विद्वान प्रग्णा चक्षु स्वामी विर्जानन पासे पोहिच्या दयानन दे तेमनी पासे ती शिक्षन मेलु जे वेदिक साहित्यना जानिता विद्वान हाता तेमने तेमने वेद शिक्षुया तेर बात अवधूत अवस्ता मरहिया दस बार वर्ष्णी तपस्या पची महर्षे दयानन सरस्वती दिवय चत्नाना स्वामी बनी गया परन्तु आत्मकल्यानी साथे देशनी आलत, धर्मन, उपतन, दांब, पाखन्ड वगेरी देश माती केम दूर करवा आयमना मनमा सतत व्यथा रहती हैती देशनी संस्क्रूतीने केम बचाईवी आज विचर करता हाता हिंदु उधार माटे यमने कठोर परिश्रम करे होतो तेमने मूर्ती पुजानों विरोध, विद्वा विवा समर्थन, हरी जनोंने यग्नियो पवित, ममिडो रोम्मामा थता पशु बलीनों विरोध, बुर्खा प्रथानों विरोध, परग्णियाती लगनों वगेरे अंगे नव चिंतन प्रगट कर्यों तेमने ब्रिटेश आसन इसलामिक ख्रिस्ती दर्म, सांस्कृतिक आक्रमन अने हिंदु धर्ममा परिवर्तनी आड़े आवता सांप्रदाईक दलोने सामे मुरुचो माइन्डियोतो स्वामी जिये तेमना मन्तवयोनों प्रचार करवा मट 1863-1835 सुधी देशने मुलाकात लिदेदी 1835 तेर मा मुंबई मा आर्यसमाज नी स्थापना करी आर्यसमाज वेदोने माने छे स्वामी दयानन्दे आर्यसमाजना नियमो तरीके विश्वने 10 सूत्रों आप्याचे जो तेनु अनुसरन करवामा आवे तो विश्वमा खुशी संतो शांतिनु सामरज्य स्थापी शकाईचे 10 नियमो शारेरीक आध्यात्मीक सार्वत्रीक बायचारो आने मानुत्या विश्वयापन आप्याचे 108 55 तर मा तेमने सत्यार प्रकाष नामनी क्रूतिनी रचना करेयादी तेमना द्वारा रचित महान पुस्तक सत्यार प्रकाष हजीपन आरियस समाज माटे मार्ग मोकलो करी रहयोचे परमहंच परमानन जी दंडी स्वामी स्वामी विर्जानन वगेरे तेमना गुरु रही आचे दंडी स्वामी दीख्षे आपी दयानन सरस्वती नाम आपी ओतु तेमान एक खास अनुनाई श्वामजी कोष्न वर्मा पणःता अरिद्वार, आगरा, कानपूर, काशी, कोलकता, अलिगड, मथुरा, वुरूंदावन, अलहाबाद, मुंबई, दरेक जिग्या यमने मान सन्मान मेलू पची पोतानू कार्यक्षेत्र उतर भारत बनावी आजे पण यमनू किर्ती मंदिर पंजाब माचे त्यार पची, महर्षी दयानन सरसुती राजिस्तान तरब चाल्या गया जिया गणा धर्मना कार्यक्रमों योजाया दा देशी राज्योना राजाओने धर्म प्रत्य आकर्शित कर्या जोदपुर्ना राजा जश्वन्ची पण यमनी एनना थी प्रभावित थाया अने भोगविलास अने व्यसन्थी दूर रहा केवाय छे के महराजा जश्वन्ची नी रखात ननी भक्तने त्यामा स्वामीना विरोधी येवा पंडितो, मुल्लावो अने अंग्रेजो साथे मलेने रसो यानी मदती जगन्नातनी साथे जहर वालो दूद मोकलिव ये ना थी दयानन सरस्वतिनों त्रीश दस अढ़ार्सों ने त्याम्षिना दिव से आवसान थायो हतु आस्तु